गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आपके हिंदी व्याकरन का 18 लेसन पेज नमबर 127 शुद और अशुद शब्दों और वाक्यों का ज्यान आज ही हम कराते हैं हिंदी भाषा और नागरी लिपी की सबसे बड़ी विशेशता यह होती है कि जैसा हम लिखते हैं वैसा ही लिखते हैं इसलिए हमारा शुद उचारन अवश्य होना चाहिए क्योंकि हम जैसा उचारन करेंगे वही हम लिखेंगे अगर हम बोलते हैं है तो है अगर हम बोलते हैं तो उस पर अनुस्वार आता है तो उचारन पर ध्यान ना दिये जाने के कारण वर्तनी की अशुधियां हो जाती है अशुधियां होना किस पर डिप्रेंट करता है उचारन पर तो भारत पर विभिन प्रान्तों में रहने वाले लोग हिंदी शब्दों का उच्चारन अलग-अलग धंग से करते हैं इसके कारण भी अशुद्यां उने की संभावनाई होती है तो इस परकार से हम देखते हैं कि अशुद और शुद्शब किस परकार के होते हैं आधिन और जबकि उसका शुद होता है अधिन बारात बारात नहीं होता बरात होता है आकी मातरा एक बरात यह रग की बाद सामाजिक सामाजिक होता है सामाजिक नहीं यह page number 127 पर है इसको आपको अच्छे से रीडिंग करनी है देख करके अगामी गलत होता है इसका शुद चारन होता है आगामी तिथी तिथी पर एक बार छोटी दुबारा भी छोटी जली बिया जब हम भोवचन करते हैं तो बार पर छोटी की मातरा जाती है यह चंद्रविंदू वापिस नहीं होता है वापस शुद उसका होता है वापस प्रदर्शनी प्रदर्शनी द श के उपर र आया है परिक्षा चोटी की मात्रा नहीं आती है बड़ी की मात्रा दिवार दिवार बड़ी की मात्रा गुरू मृत्यू पालतू तुफान रितू र नहीं रिरी आएगा इसी परकार ब्रीज में र देखिए कैसे वाला रहा है इतिहासिक ए ए की मात्रा होती अई इतिहासिक नहीं अनक नहीं एनक त्यूहार त्यूहार अलोकिक नहीं आलोकिक भी नहीं अलोकिक लवपे दो मात्रा है आंग अनुस्वार नहीं, चंद्रविंदू पाँचवा वापर भी चंद्रविंदू है नैन तो बिलकुल ही अशुद हो जाता है चाहई ये, येवपे की मातल नहीं, चाहई ए ए आता है विभ्म्यान, नहीं विज्ज्यान सो भाग नहीं, सो भाग्य है सोभाग तो बहुती देशी लेंग्विज में जैसे हम बोली में कह देते हैं लेकिन लिखने में सोभाग गये बानी नहीं वानी जबाब नहीं जबाब व आता है इस पर का शुद अशुद हमें अच्छे से उचारन हमारा शुद होना चाहिए तो हमारी वर्तनी की अशुद्या भी कम होती है या होती भी नहीं है तो आपको ये पूरा पेज अच्छे से पहले रेडिंग करना है और फिर लिख कर देखने का अभ्यास करना है नेक्स वीडियो में आगे मिलते हैं गुद्बाई एंड टेक केर